ओम गणपते नमः, ओम गणेशाय नमः। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं शनि कुंडली के तीसरे घर में। जब शनि देवता कुंडली के तीसरे घर में हो तो जातक की क्या quality, strength, weaknesses, opportunity, threat होंगे। शनि क्या है, सबसे पहले ये जानना जरूरी है। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो है, हमारी वीडियो सीरीज है Shani Ki Duniya प्लेलिस्ट, उससे आप चेक कर सकते हैं। कुंडली का तीसरा घर क्या है। सो दोनों को अगर आप समझ जाएंगे, दोनों को रिलेट करेंगे तो आपके दिमाग में क्लियर हो जाएगा कि शनि कुंडली के तीसरे घर में क्या रिजल्ट देते हैं। चलिए एक chart लेते हैं जिसमें यहाँ पे तीन लिखा हुआ है। अगर यहाँ पे शनि लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि कुंडली के तीसरे घर में शनि देवता विराजमान है। शनि के दूसरे घरों में प्लेसमेंट के रिजल्ट देखने के लिए हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट Shani Ki Duniya से चेक कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ शनि के तीसरे भाव के ऊपर है। हम राशि, दूसरे प्लेनेट, कंजंक्शन, एस्पेक्ट को डिस्कस नहीं कर रहे। आप जानते हैं शनि कर्म फल दाता है। हमें कर्मों का हिसाब देने के लिए वो एक जज है, वो कारक है सर्विस का, जॉब का, प्रोफेशन, सर्वेंट, एग्रीकल्चर, आपकी hard labour, land, politics, public service, technical subjects, और साथ में जीवन, मृत्यु, यश, अपयश, रुकावटें, मुसीबत, बीमारी, पाप, दुख, तकलीफ, कर्जा। क्यों? क्योंकि कर्म है। जैसे कर्म होंगे उसके अनुसार रिजल्ट मिलेंगे। तीसरा घर क्या है? तीसरा घर कर्मा ट्राइन का पहला घर है। ये कर्म स्थान है। हमारे जो कर्म करने की पहली सीढ़ी यही है। जो कर्म करने की सीढ़ी में क्या होगा? करेज चाहिए, स्टेमिना चाहिए, कम्युनिकेशन चाहिए, आपके भाई चाहिए, आपके कंधे चाहिए। भाई भी कंधे होते हैं, आपके दोस्त भी आपके कंधे होते हैं। Travel, short travels, why short travels? क्योंकि कर्म स्थान की पहली सीढ़ी है। एकदम से आप लंबी छलांग नहीं लगा सकते, आपको छोटी छोटी छलांग लगाने के बाद आगे बढ़ना है। कम्युनिकेशन, आपकी मेमोरी, इंटेलेक्ट, आपका चेंज ऑफ रेजिडेंस, क्योंकि जब भी आप कर्म करने जाएंगे आपको अपनी जगह से हिलना पड़ेगा। सो पहले बात करते हैं कम्युनिकेशन की। कम्युनिकेशन यानी कि लोगों के साथ आप कैसे बर्ताव करेंगे, आप कैसे उनके साथ कम्युनिकेट करेंगे। अगर शनि 3rd हाउस में हो तो जातक को पब्लिक में ज़्यादा कम्युनिकेशन करना अच्छा नहीं लगता है।
रीजन क्या है कि कई बार ऐसे बच्चे लेट बोलना सीखते हैं, लेट हरकत करना सीखते हैं। आप देखेंगे कई बच्चों के पेरेंट्स बड़े वरीड रहते हैं कि मेरा बच्चा बोल नहीं रहा, बड़ा हो गया है, अभी तक बहुत कम बात करता है। सो जनरली आपको शनि की प्लेसमेंट 3rd हाउस में देखने को मिलेगी। अगर शनि प्लेस नहीं भी हो तो उस पर एस्पेक्ट होगा। सो इनको पब्लिक में बात करने में झिझक रहती है। ये पहले बात को समझने की कोशिश करते हैं और उसके बाद जवाब देते हैं, क्योंकि शनि प्लेनेट ऑफ मैच्योरिटी है, ये रेजिस्टेंस है, ये ऑब्स्टिकल है। तो जब कम्युनिकेट कोई दूसरा आदमी करता है तो कई बार वो चुप ही रहेंगे, जवाब ही नहीं देंगे। कई लोग आप देखेंगे गप्पे मारते रहेंगे, बट ये बहुत कम कम्युनिकेशन करते हैं। शनि एक मैलेफिक प्लेनेट है। 3rd हाउस बाजुओं को इंडिकेट करता है, शनि मेहनत को इंडिकेट करता है। सो अगर शनि राहु मंगल तीसरे घर में हो तो ऐसे जातक को जनरली बॉडी बिल्डिंग का या कम से कम मेहनत करने का आदत रहती है, शौक होता है, वो कोशिश करता है कि मेहनत की जाए, जिम जाएगा, हेल्थ क्लब जाएगा। शनि यहाँ पे नीच नहीं होना चाहिए, इस बात का ख्याल रखें। शनि की पोजीशन खराब नहीं होनी चाहिए। जात ऐसे जातक जिनका शनि खराब है उन पे ये लागू नहीं होता है। सो हम एवरेज शनि की पोजीशन अच्छी मानते हैं उस कंडीशन में। ऐसे जातक अपनी बाजुओं पे ज़्यादा वेट उठा सकते हैं, उनके कंधे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हैं, क्योंकि वे मेहनत करते हैं। अभी मेहनत करते हैं, बाजुओं पे ज़्यादा टैक्सेशन करते हैं, ज़्यादा जोर देते हैं, तो बाजुओं पे दर्द रहने की संभावना बनी रहती है। इनकी बाजुओं में, कंधों में, हाथों में कहीं ना कहीं छोटी मोटी डिफॉर्मिटी भी देखने को मिल सकती है, नहीं तो दर्द तो रहेगा ही रहेगा। दोस्तों third house house of effort है। मैलेफिक यहाँ होने से जातक हिम्मती होता है, वो अपनी मेहनत से, हिम्मत से काम करता है। अभी शनि देवता यहाँ बैठ गए तो उनका एस्पेक्ट आ गया 9th हाउस पे। 9th हाउस क्या है? भाग्य है। सो ऐसे जातक को अपना भाग्य मेहनत से बनाना पड़ता है, हर चीज के लिए संघर्ष करना पड़ता है, हर काम में इनको रुकावट देखने को मिलती है।
आप ये कह सकते हैं कि इनको कुछ आ, सिल्वर स्पून नहीं मिलेगा, इनको अपनी तकदीर, अपनी हाथ की लकीरें खुद ही लिखनी पड़ती हैं, अपना भाग्य खुद ही लिखा, लिखना पड़ता है, बनाना पड़ता है। सो अगर इन्हें अपने कामों में रुकावट मिले तो घबराए नहीं, दोबारा कोशिश करें। शनि मैच्योरिटी का प्लेनेट है, ये देता देर से है मगर देता जरूर है। 3rd हाउस आपके सिबलिंग्स को भी इंडिकेट करते हैं, छोटे भाई बहन, दोस्त। तो शनि जब यहाँ पे आ गया तो उनके साथ पहले तो उसके छोटे भाई बहन नहीं होते। बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा, जिसके शनि 3rd हाउस में हो आप उनसे चेक करें, या तो उनके छोटे भाई बहन नहीं होंगे, अगर होंगे तो उनके साथ एज डिफरेंस होगा, क्योंकि उन दोनों के बीच में एक बार उसकी मदर का मिसकैरेज या अबॉर्शन जरूर हुआ होगा। अगर एज डिफरेंस भी नहीं है तो ऐसे लोगों की अपनी भाई बहनों के साथ रिलेशन में घुटन देखने को मिलेगी। घुटन की क्या वजह होती है? घुटन की वजह होती है आप उनसे एक्सपेक्टेशन करते हैं, मगर आपका कार्मिक अकाउंट है उनकी सेवा करना, क्योंकि जहां पे शनि बैठा है वहां पे आपको मेहनत करनी है, उससे कुछ वापस एक्सपेक्ट नहीं करना। अगर वो आपको कुछ दे दे तो अच्छी बात है, मगर ये आपका कार्मिक अकाउंट है, सो उनसे कुछ एक्सपेक्ट ना करें, उनके लिए कर्म करें, यही आपकी नियति है, तभी रिलेशन अच्छे बने रहेंगे। क्वेश्चन ये है कि भाई बहनों के साथ, दोस्तों के साथ, कोलीग्स के साथ क्यों नहीं बनती? रीजन ये है कि उसे लाइफ में कुछ आगे बढ़ने के लिए किसी की मदद नहीं मिलती। जब आपको किसी की मदद नहीं मिलती, आप खुद ही अपनी हार से, अकेलेपन से बाहर निकलते हैं, तो उसको लगता है कि सब रिलेशन बेमतलब की है, कोई उनकी मदद नहीं करता। सो उन, उन, उसके लिए वो सब इरेलीवेंट हो जाते हैं, वो उन सबसे इरिटेशन उसकी हो जाती है। ये भूल जाता है कि ये उसका कार्मिक अकाउंट है। दोस्तों, 5th हाउस पे इसका एस्पेक्ट आने से, शनि का एस्पेक्ट आने से 5th हाउस के सिग्निफिकेशन में डिले होता है। 5th हाउस के सिग्निफिकेशन क्या होते हैं? सबसे पहले एजुकेशन। सो पढ़ाई में रुकावट मिलेगी, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, हो सकता है बीच में कहीं ब्रेक भी लग जाए, ड्रॉप लेना पड़े, मगर रिजल्ट मिलेंगे। ऐसे लोग जनरली टेक्निकल सब्जेक्ट्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। दूसरा उसका एस्पेक्ट आ गया लव रिलेशन पे।
लव रिलेशन पहले बनते नहीं हैं, डिले से बनते हैं और बनते भी हैं तो उनके अंदर घुटन देखने को मिलती है। उसके बाद प्रोजनी, प्रोजनी में दिक्कत होती है, स्पेशली बॉय चाइल्ड के केस के अंदर। गर्ल चाइल्ड आराम से हो जाते हैं, बॉय चाइल्ड के केस के अंदर इनको प्रोजनी में दिक्कत देखने को मिलेगी। सेवंथ आ गया, एस्पेक्ट आ गया इसके नाइन्थ हाउस पे। सो भाग्य के बारे में आपको बताया है कि भाग्य में इसको रुकावटें मिलती हैं। फादर के साथ कुछ रिलेशंस में भी गड़बड़ हो सकती है, हो सकता है इसको घर से दूर जाना पड़े। इसका टेंथ एस्पेक्ट आ गया ट्वेल्थ हाउस पे। ट्वेल्थ हाउस होता है आपका कर्म स्थान। सो कर्म के लिए इसको घर से दूर जाना पड़ सकता है। इन लोगों का घर पे रहना मुश्किल है। ऐसे लोगों के कर्म विदेश या घर से दूर जुड़े हुए हैं। इनका भाग्य की ग्रोथ होती है घर से दूर जाने के लिए। अगर कहीं दूर का स्कोप नहीं है तो आप देखें इनका ऑफिस इतनी दूर होगा कि इनको थोड़ा ऑफिस जाने के लिए भी लंबा ट्रैवल करना पड़ेगा। चालीस पचास सौ किलोमीटर दूर का डिस्टेंस होगा जिसके लिए इनको घर से दूर जाना पड़ेगा प्रोफेशन के लिए। दोस्तों थर्ड हाउस एंटरप्रेन्योरशिप का घर है। सो ये लोग अपना कोई स्टार्टअप स्टार्ट कर सकते हैं, कोई ऐसा काम शुरू कर सकते हैं अपनी मेहनत से, अपने दिमाग से, अपनी हिम्मत से, और ये करते हैं। कुछ नहीं तो अपने ऑफिस के काम के साथ कोई दूसरा काम भी स्टार्ट करने की इनके अंदर हिम्मत बनी रहती है। शनि मैच्योरिटी का प्लेनेट है, सो स्लो है, जल्दबाजी के साथ तो मैच्योरिटी नहीं होती। सो ये लोग बोलचाल में, अपने एफर्ट्स में, अपने काम धंधे में, हर चीज में थोड़ा स्लो चलते हैं। ये लोग परफेक्शन चाहते हैं। सो जो परफेक्शन चाहता है उसको स्लो चलना ही पड़ेगा। आप देखेंगे कि ये लोग जिंदगी में काफी ग्रोथ करते हैं, मगर इनका भाग्य उदय बत्तीस साल की एज के बाद शुरू होता है। और जब एक बार सफलता पा लेते हैं तो ये पीछे मुड़ के नहीं देखते, जिंदगी में नए मुकाम पर पहुंचते हैं। जिंदगी में चांसेस रहते हैं कि अपनी प्रॉपर्टी, अपनी लैंड कुछ ना कुछ ये जरूर खरीदें। ये हर चीज को समझ के धीरे से धक्के खाकर, परेशान होके, मेहनत करके ये अपना भाग्य बनाते हैं और जिंदगी में काफी तरक्की करते हैं। तभी तो बताते हैं कि शनि तीसरे, छठवें, ग्यारहवें घर में अच्छे रिजल्ट देता है। सो दोस्तों, ये तो था शनि का 3rd हाउस पे प्लेसमेंट पे क्या रिजल्ट मिलेंगे। शनि के दूसरे घरों में प्लेसमेंट के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट Shani Ki Duniya को रेफर कर सकते हैं। उसके अलावा शनि के बारे में और डिटेल जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट है एस्ट्रोजीवा डॉट कॉम, आप उसमें जा सकते हैं। आप अपने कमेंट्स, क्वेरीज कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे, भगवान आप पे कृपा बनाए रखे। ओम गणपते नमः।